Hello traders, welcome back to my channel Equity Star. Traders, आज का जो video होने वाला है काफ़ी अमेजिंग होने वाला है। एक best price action based strategy मैं लाया हूँ। इसमें एक मॉडिफाइड इंडिकेटर को यूज करने वाला हूँ। फाइव ई एम ए strategy जो आप लोग ने बहुत सारे strategy को देखे होंगे, इवन मेरे चैनल में भी देखा होगा, मैंने काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन किए थे प्रीवियस सारे वीडियोज़ में। लेकिन गाइज आज का जो फाइव ई एम ए strategy है काफ़ी डिफरेंट है और काफ़ी अमेजिंग एंड एडवांस लेवल की strategy है। इसको मैंने रिसर्च किया हूँ, बहुत दिन तक इसको पहले देखा हूँ, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन मुझे चाहिए था और बहुत सारे लोगों का कमेंट भी आ रहा था, इसलिए ये video मैं लाया हूँ। अब देखिए, मैंने फाइव ई एम ए का बहुत सारे strategy आप लोग को बता चुका हूँ। मैं इसलिए सारे मॉडिफाइड वर्जन लाता हूँ कि मुझे नहीं पता कि कौन सा strategy किस पे सूट कर जाएगा, कौन सा strategy किसको अच्छा लगने लगेगा। हो सकता है किसी को प्राइस एक्शन बेस्ड अच्छा लगे, किसी को इंडिकेटर बेस्ड अच्छा लगे, किसी को मॉडिफाइड वर्जन अच्छा लगे। तो सारे strategy सब इक्वल होते हैं, लेकिन किसी किसी के मूड के ऊपर डिपेंड करता है, किसी को कोई भी सूट कर सकता है। ठीक है, जैसे मेरा है, मैं पर्सनली प्राइस एक्शन को देखता हूँ, कभी कभी मुझे लगता है तो मैं यहाँ पे आपको इंडिकेटर फाइव ई एम ए, ten E M A सारे चीज़ को मैं देखता हूँ। आगे बढ़ने से पहले टू द पॉइंट चलते हैं। अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखने का कोशिश कीजिएगा, जिससे कि एवरी पॉइंट को समझ पाए। इससे पहले जो मैंने strategy आपको फाइव ई एम ए का बताया होगा, उसमें कहीं ना कहीं यहाँ पर जो ई एम ए मैंने लगाया है वो एक्सपोनेंशियल और ये सारी चीज़ें मैंने बताया है, उसके वह सारे वैल्यूज बताएं, लेकिन आपको आर एस आई के बारे में कभी नहीं बताया कि फाइव ई एम ए में कैसे यूज करेंगे। लेकिन आज जो मैं बताने वाला हूँ, यही मैं बता रहा था कि मैं इसको एडवांस तरीका से यूज कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छे अमेजिंग रिजल्ट है जो आपके सामने अभी मैं एग्जांपल के साथ दिखाना चाहूँगा। तो उसके बाद आप लोग को लगेगा कि हाँ, ये चीज़ें काफ़ी डिफरेंट है और काफ़ी अलग यहाँ पे देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखिए होता क्या है कि फाइव ई एम ए का जो हमारा सेटअप था, जो पहले था वही है। पहले मैं दोनों का सेटिंग बता देता हूँ, फाइव ई एम ए का साथ में आर एस आई का, फिर हम लोग video में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अगर मैं फाइव ई एम ए को दिखाने जाऊँ तो आपको इंडिकेटर में जाना है, ठीक है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लिखना है। जैसे आपने मूविंग एवरेज एम ओ वी आई ऐसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल ये करके आ जाएगा। आपको इसको लगा लेना है ये वाला, ठीक है, सिंपल नहीं लगाना है, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल को लगाना है। इसको मैं ऑलरेडी लगा चुका हूँ, आपको यहीं से लगा लेना है। इसके बाद आपको लगाना है आर एस आई, मैं उसको भी दिखा देता हूँ। आर एस आई ऐसे जैसे टाइप करेंगे, यहाँ पे देखिए सिंपल वाला आर एस आई आपको लगाना है, जो यहाँ पे है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ठीक है, ये दोनों को आपको लगा लेना है। दोनों इंडिकेटर इंडिकेटर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी जेन्युइन है।
अब सबसे पहले हम लोग 5 EMA की सेटिंग को देख लेते हैं, फिर मैं RSI के सेटिंग को दिखा देता हूँ। 5 EMA का सेटिंग में देखिए क्या है, इनपुट में आपको मैं लेके चलता हूँ। पहले इनपुट में जैसे आएंगे यहाँ पे सिंपल 5 देना है, ठीक है, यहाँ पे 5 देना है, लेंथ में यहाँ पे 5 देना है, उसके बाद मेथड में EMA कर देना है ओनली। ऐसा इसलिए कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ही हम लोग यूज करेंगे। सोर्स में यहाँ पे देखिए क्लोज दिया हुआ है, ऑफसेट में यहाँ पे 0 है, बस इतना ही इनपुट में हमको चेंज करना है, इसके बाद कुछ भी नहीं करना। स्टाइल में देखिए यहाँ पे मैंने EMA को सिर्फ यहाँ पे ये किया है, ब्लैक कलर से किया है, इसलिए किया है ब्लैक कलर से कि मेरा बैकग्राउंड जो है वाइट है, तो इसीलिए देखिए जैसे कि EMA का ये लाइन है तो ब्लैक वाला काफ़ी अच्छे तरीक़ा से दिख रहा है। आपका अगर बैकग्राउंड कोई नीला पीला काला या जो भी है उसके अकॉर्डिंग आप लोग इस कलर को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग देख लेना, बस यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, ये आपको प्रॉपर सेटिंग जो है 5 EMA का मिल गया। अब देखिए RSI का भी सेटिंग हम लोग देख लेते हैं कि इसका सेटिंग कैसे करना है। यहाँ पर देखिए इसका नीचे में यहाँ पे सेटिंग मिल जाएगा। जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पे देखिए इनपुट को पहले मैं दिखा देता हूँ। इनपुट में जो चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है एज, एज it is वही रखना है, कोई भी चेंजिंग नहीं होगा, ठीक है। इनपुट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे 14 रहेगा, ये क्लोज रहेगा, S M A simple moving average रहेगा, 14 रहेगा, 2 रहेगा, यही सारी चीज़ें, मतलब यहाँ पे कोई भी डिफरेंस आपको देखना ही नहीं है, ना ही करना है, ठीक है। इसके बाद आ जाना है स्टाइल में। स्टाइल में जैसे आएंगे देखिए R S, R S I का ओनली यहाँ पे मैंने इसको ऑन करके रखा है, कलर को मैंने ब्लैक दिया। मैंने आपको पहली बार बताया कि कलर को RSI का कलर यहाँ पे देखिए तीन जो कलर यहाँ पे मैंने दे के रखा है तीनों ब्लैक है, इसलिए कि मेरा बैकग्राउंड वाइट है तो ब्लैक स्क्रीन जो है यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीक़ा से ब्लैक कलर दिखता है, तो इसको मैंने ऑन करके ब्लैक कलर लगा रखा है। अब आपको यहाँ से नीचे जाना है, देखिए ये तीन बैंड को सिर्फ मैंने यहाँ पे ऑन करके रखा। तीन बैंड मतलब कि अपर बैंड, मिडिल बैंड और लोअर बैंड। ये बैंड क्या है कि ये वाला अपर बैंड है, ये वाला मिडिल बैंड है और ये वाला लोअर बैंड है। अब इसके वैल्यूज की अगर बात करते हैं, देखिए अपर बैंड की वैल्यू जो है 70 है, मिडिल बैंड की वैल्यू जो है 50 है और लोअर बैंड की 30 है। तो ये तीनों सिमिलरली इसी तरीक़ा से यहाँ पे सजाया गया है, ठीक है, ये सारे वैल्यूज के अकॉर्डिंग। इसके बाद हमको कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी कोई भी चेंजिंग नहीं करना, जस्ट ओके कर देना है। ये हमारे स्क्रीन पे ऑल एज it is यहाँ पे लग जाएगा। अब बात आती है कि हमारा सेटअप क्या कहता है, कैसे हम लोग ट्रेड करेंगे। तो ट्रेड करने के लिए मैं आपको बता दूं, टाइम फ्रेम जो हमको लेना है स्टैंडर्ड टाइम फ्रेम, वो रहेगा 5 मिनट। 5 मिनट के लिए हम लोग इसको यूज करेंगे और 5 मिनट में मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट रिजल्ट ये आपको देगा, ठीक है। और strategy को अप्लाई ओनली banknifty में करेंगे, ठीक है। मैं मोस्टली banknifty में ट्रेड करता हूं, तो आप लोग भी banknifty में कर सकते हैं। nifty या किसी और चीज़ें में ये काम नहीं करेगा जैसा कि banknifty में परफॉर्मेंस देता है, ठीक है। तो banknifty में one of the best result है इसका, आप लोग जरूर चेकआउट भी करना और live मार्केट में भी देखना।
इसका सेटअप क्या है, जैसे बाइंग सेटअप और सेलिंग सेटअप क्या है वो मैं दिखाता हूँ। सबसे मेन रोल इसमें आरएसआई का है, इसमें फाइव ईएमए का ज़्यादा रोल है नहीं। फाइव ईएमए का बस ये रोल रहता है कि अगर हम सेल करने के लिए जाते हैं, मान के चलो कि यहाँ पे ये ई एम ए बना हुआ है, ठीक है, फाइव ई एम ए बना हुआ है। अगर हम सेल करने के लिए जाते हैं तो अगर मोस्ट पार्ट कैंडल का कोई मोस्ट पार्ट अगर इसके ऊपर है तभी हम लोग सेल करेंगे, तो वो हमको एक नीचे के डायरेक्शन में मोमेंटम देगा जहां से बेनिफिट हमको होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। और अगर मैं बाय साइड की बात करता हूँ, ये फाइव ई एम ए है और मोस्टली अगर यहाँ पे कोई कैंडल बनता है तो यहाँ से अगर हम बाय करते हैं तभी जाके यहाँ से ऊपर जाएगा और हमको टारगेट देने की चांसेस ज़्यादा यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो ये दोनों सिमिलरली बाय और सेल का सेटअप बताया। अब इसमें कंबाइंड जो हम लोग करते हैं आरएसआई, वो कैसे करते हैं। अब देखिए जैसे कि यहीं पे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए एक तरह से ये देखिए 70 वाला जो हमारा बैंड है, अपर बैंड जो है, इसको ऑलमोस्ट देखिए आरएसआई इसके ऊपर गया और यहीं से इस तरीका से क्रॉस किया। जैसे यहाँ पे देखिए ऐसे गया है, यहीं से क्रॉस किया है। इसका मतलब होता है कि ये जो बैंड है ना, अपर बैंड 70 वाला, इसको मार्केट जो है आरएसआई ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। और जैसे ये ओवरबाउट हो जाता है, मतलब इसके ऊपर जब ये मार्केट चला जाता है तो यहाँ से ही हमको अपॉर्चुनिटी ढूंढना है सेल साइड का। यहाँ पे कभी भी बाय साइड के लिए नहीं जाएंगे, यहाँ पे हमको देखना है सेल साइड के लिए। अब जैसे मार्केट ऊपर जाता है तो हमको एक यहाँ पे इंडिकेशन देता है, यहाँ पे सेल नहीं कर देना, आप लोग को अच्छे तरीका से समझिए, यहाँ पे सेल नहीं कर देना है। यहाँ से जैसे मार्केट ऊपर जाता है तो हमको एक इंडिकेशन देता है कि यहाँ से हमको सेल में जाना चाहिए। और जैसे सेम एज it is यही वाला आरएसआई इस लेवल को ऐसे क्रॉस करता है, यहाँ से नीचे क्लोजिंग करता है, अगेन इसी अपर बैंड को यहाँ से नीचे क्लोजिंग करता है, इसका मतलब होता है कि यहाँ पे हमको ट्रेड को इनिशिएट कर देना है सेल साइड के लिए। और यहाँ पर जैसे ही इनिशिएट करेंगे, टारगेट हमारा ये मिडिल बैंड तक पहला टारगेट रहेगा, लोअर बैंड तक सेकेंड टारगेट रहेगा। अब मैं आपको ये कंफर्मेशन सारी चीज़ें दे दिया सेल साइड के लिए। As it is buy side के लिए भी कुछ ऐसा ही करेंगे। बाय साइड के लिए आपको क्या करना है, जैसे मान के चलो कि ये आरएसआई वाला जो भी लाइन है, ये लाइन जब भी मार्केट इस तरीका से मोमेंटम करके इस लोअर बैंड के जो 30 वाला बैंड है इसके जैसे नीचे आता है तो हमको क्या करना है, एक्टिव हो जाना है कि मार्केट यहाँ से बाय साइड का कोई ट्रेड इनिशिएट कर सकता है या बाय साइड का कोई सिग्नल दे सकता है। इसके बाद जैसे यहाँ पे मार्केट आरएसआई इसके नीचे आया और यहाँ से पलट के जैसे रिवर्स करेगा, मतलब ये लोअर बैंड को जैसे अप साइड में ब्रेकआउट अगेन करेगा, तो यही हमारे लिए एक ऐसा मौका रहता है जहाँ पे हम लोग ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं बाय साइड के लिए। और यहाँ पर जैसे आप बाय साइड के लिए ट्रेड को इनिशिएट करेंगे, पहला टारगेट आपको मिडिल बैंड, दूसरा टारगेट आपको ये अपर बैंड रहेगा। तो ये दोनों यहाँ पे टारगेट जो है ना हमको ईजिली मिल सकता है अगर हम इस दोनों रूल के अकॉर्डिंग अगर हम आरएसआई को फॉलो करते हैं एज it is, ठीक है।
अब यहाँ पे इंपॉर्टेंस क्या है, जो 5 EMA और RSI दोनों को हम कंबाइंड करते हैं, वहाँ पे यह है कि एक्यूरेसी आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। अब देखिए आपको जस्ट प्रीवियस डे से मैं स्टार्ट करता हूँ। मार्केट जैसे पहले RSI को देखना, पहले इसको नहीं देखना है कि इसको क्या करना है नहीं करना है, कैंडल को जो मोमेंटम करना है, जहाँ जाना है जाए, कोई मतलब नहीं है। पहला हमारा फोकस रहेगा RSI, क्या ये अपर बैंड के ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर गया है, तो जैसे ऊपर गया हमको एक्टिव हो जाना है कि यहाँ से हमको सेल में जाना है। और जस्ट एज it is अगर मैं इस कैंडल को देखूँ तो यहाँ पर जो कैंडल है, देखिए ये वाला कैंडल ग्रीन है, ठीक है, मतलब ये ग्रीन इसलिए है कि मार्केट यहाँ पे अपर बैंड को ऊपर क्रॉस कर दिया है, ठीक है। साथ में यहाँ पर देखेंगे कि जो हमारा EMA है, 5 EMA, ये 5 EMA भी देखिए यहाँ पे इस तरीका से है और मार्केट जो कैंडल बनाया वो इसके ऊपर है। तो मैंने क्या बोला आपको कि EMA जो है ये यहाँ पे बनना चाहिए, कैंडल इसके ऊपर रहना चाहिए, तभी हम लोग सेल साइड के लिए इनिशिएट कर सकते हैं कोई भी ट्रेड। और यहाँ पे हमको ये सिग्नल दे दिया इसके ऊपर, ठीक है। अब सेकेंड पार्ट में क्या होता है, जैसे यहाँ से क्रॉस डाउन करता है, मतलब इस अपर बैंड को जैसे यहाँ पे RSI फिर से रिवर्स करता है, और यहाँ पर देखिए आपके सामने जो कैंडल यहाँ पे ये रेड वाला कैंडल है, पूरी तरीका से रेड कैंडल बना है, EMA के 5 EMA के नीचे क्लोजिंग किया है, तो ये हमारा परफेक्ट कैंडल होता है सेल साइड के लिए, ठीक है। इस कैंडल पे हम लोग सेल को इनिशिएट करेंगे और स्टॉप लॉस हमारा इसी कैंडल के हाई पे रहेगा और टारगेट हमारा जो मैंने आप लोग को लोअर बैंड बताया जो कि यहाँ पे है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमको टारगेट कितना मिला है। अब यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, जैसे हमारा सेल इनिशिएट हुआ है, मार्केट ऐसा नहीं कि डायरेक्टली आपको यहाँ पे टारगेट दे दिया है, यहाँ पे काफ़ी देर तक टाइम स्पेंड किया है। अगर आप रूल फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली इस स्टॉप लॉस तक आपको होल्ड रहना चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि सेल ट्रिगर किया और मार्केट ऊपर जाने लगा तो आप यहाँ पे डर के कारण निकल जाओगे, ऐसा नहीं करना है। आपको कंसिस्टेंटली जो चीज़ें है, जो स्टॉप लॉस है, इसके अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। अगर आपके लिए स्टॉप लॉस बड़ा हो जाता है तो इस ट्रेड को आप अवॉइड कर सकते हो या फिर क्वांटिटी आप लोग कम कर सकते हो। जैसे कि रिस्क को मैनेज करने का तरीका मैंने कई टाइम्स बताया है, तो इस चीज़ को कर सकते हैं। यहाँ पे सेल इनिशिएट किए, अगर हम टारगेट यहाँ पे देखते हैं जो मिडिल बैंड को मार्केट यहाँ पे टच किया है फर्स्ट टारगेट के लिए, तो यहाँ पर देखिए जो कैंडल है हमारा ये वाला रेड कैंडल है, ठीक है। अब देखिए आप इस रेड यहाँ पे हमारा एंट्री हो गया और रेड कैंडल यहाँ तक आया हुआ है, तो हमारा कितना पॉइंट का यहाँ पे गैप हो गया, कितना पॉइंट हमको टारगेट देके गया, ये आप इमेजिंग कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको अगर दिखाऊं तो यहाँ पर जो कैंडल का लॉ है ऑलमोस्ट 915 16 है और यहाँ पर जो है ये देखिए 860 है।
मतलब आपको यहाँ पे 50.1 वे एक से दो, एक सिंगल कैंडल ये दिया है, लेकिन यहाँ पे टाइम थोड़ा देर स्पेंड किया है, ठीक है। तो 50 पॉइंट अगर यहाँ पे इंडेक्स आपका मोमेंटम कर रहा है तो लगभग 20 टू 30 पॉइंट का 5 मिनट का कैंडल है गाइज ये, मतलब विद इन 10 से 15 मिनट में आपको ये कैंडल जो है ना यहाँ पे बन के टारगेट दे दिया 50 टू 60 पॉइंट का। तो और क्या चाहिए 5 मिनट में, काफ़ी ज़्यादा है। फर्स्ट टारगेट दे दिया, सेकेंड टारगेट यहाँ पे दिया नहीं क्योंकि सेकेंड टारगेट हमारा लोअर बैंड था और मार्केट इसी के नियर जो मिडिल बैंड है यहीं पे काफ़ी देर तक टाइम स्पेंड कर दिया। और ये भी देखिए हमारा RSI भी बता रहा है कि मार्केट यहीं पे स्टे कर दिया। तो यहाँ पे ऑल क्वांटिटी भी बुक कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे अगर लास्ट टाइम मार्केट का है तो फुल क्वांटिटी बुक करके ही एग्जिट करना बेटर रहेगा, ठीक है। अब देखेंगे क्या हमें और कोई सिग्नल मिला बाय या सेल साइड का। तो देखिए पूरा होल डे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कोई भी सिग्नल हमको नहीं मिला। अब कुछ लोग ये भी सोचेंगे कि यहाँ पे मार्केट काफ़ी नीचे आया है, यहाँ पर इसके नियर है तो मैं यहाँ पे बाय कर लेता हूँ। गाइज आप बाय तो कर लोगे, जब ये काम नहीं करेगा, मान के चलो कि इसी रेंज में काफ़ी देर तक इस तरीका से मोमेंटम करता ही रह गया, तो आपने जो बाय किया है इसका प्रीमियम डीके भी होता है, ये प्रीमियम डीके होगा आपको लॉसेस कर देगा। तो ऐसे नहीं करना है, जब आपको प्रॉपर सिग्नल मिले तभी आप इंटर कीजिए, नहीं मिलता है सिग्नल तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। अगर आपको इतना पैसेंस नहीं है तो मैं बोलूँगा कंसिस्टेंट प्रॉफिट तो आप दूर की बात है, कभी भी प्रॉफिट बना ही नहीं सकते हैं, क्योंकि जो रोल जो लोग सेटअप के लिए वेट करता है, अपने प्रॉपर सेटअप का वेट करने के लिए आपके पास मतलब कभी भी आप बोरिंग फील नहीं करते हैं। मार्केट कुछ भी मोमेंटम कर रहा है, आपका सेटअप के लिए ऑलवेज इंतजार रहता है। सेटअप बनता है, आप ट्रेड इनिशिएट करते हो, प्रॉफिट स्टॉप लॉस ये दोनों डिपेंड करता है मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग। मार्केट आपके फेवर में मोमेंटम करेगा टारगेट डेफिनेटली मिलेगा, नहीं करेगा तो वो टारगेट नहीं देगा। अब यहाँ पे देखो बहुत सारे लोग कंफ्यूज भी कर गए होंगे। यहाँ पे जैसे ऊपर गया, यहाँ पे मार्केट काफ़ी देर तक इस फाइव ई एम ए के ऊपर भी रहा है, लेकिन लास्टली यहाँ पे मार्केट जो है ना क्लोज कर दिया नीचे। तो आप यहाँ पे दिवाली के दिन की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते थे सेल साइड के लिए, और दूसरे दिन में भी अगर आप होल्ड रखे होते तो देखिए डेफिनेटली आपको बहुत अमेजिंग फर्स्ट टारगेट तो आपको ओपनिंग कैंडल मिल गया मिडिल बैंड तक, सेकंड टारगेट आपको नियरली यहाँ पे लगभग यहाँ पे मिल गया, अदरवाइज आप यहाँ पे एग्जिट भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको सेल करने के बाद सेकेंड डे आपको यहाँ पे काफ़ी अमेजिंग टारगेट देखने को मिला है। इसके बाद और मैं दिखाता हूँ कि इधर कोई ट्रेड मिला है या नहीं मिला। यहाँ पे देखिए आपके सामने सारे चीज़ें यहाँ पे जैसे अपर बैंड के पास आया गाइज, इसमें जो ट्रेड मिलेगा मुझे लगता है कि काफ़ी एक्यूरेट मिलेगा और बहुत सही ट्रेड मिलेगा, क्योंकि आप लोग देखना, ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैंने बहुत प्रैक्टिस किया है इस पर। आज से पहले जो मैंने फाइव ई एम ए strategy बताया था उसमें थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर पाना या फिर उसको देखना काफ़ी डिफिकल्ट होता था, लेकिन यहाँ पर ट्रेड आपको खुद बताएगा कि यहीं पर लेना है, ऐसा आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं। यहाँ पे देखिए मार्केट ऊपर गया है अपर बैंड का, तो यहाँ पे कैंडल देखेंगे, ये वाला कैंडल जो है जो हमारे फाइव ई एम ए के ऊपर ही है। अब यहाँ पे देखो कुछ समझने वाली बातें हैं। यहाँ पे देखिए ये कैंडल क्या किया, यहाँ पे RSI जो है नीचे आया तो हमारा ट्रेड इनिशिएट होगा। पहले कैंडल को देख लेते हैं कौन सा कैंडल है। देखिए ये वाला रेड कैंडल पे RSI जो है नीचे आ गया है अपर बैंड का, तो हमारे लिए ये रेड कैंडल जो है ना ट्रेड इंटर करने के लिए ये रेडी है। इसके लॉ पे हम लोग सेल करेंगे, हाई पे स्टॉप लॉस रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ है, अब समझने वाली बात है, इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ आप लोग छोटा सा यहाँ पे चीज़ें देखें और छोड़ के video को चले गए, और यहाँ पे वो लोग क्या होगा, ट्रैप हो जाएगा और फिर जाके कमेंट में कुछ से कुछ लिखेगा कि अच्छे से बताते नहीं हो, जो करते हो बार बार स्टॉप लॉस हिट होता है। आप समझते ही नहीं हो, आप 10-15 मिनट के वीडियोज़ को पूरा देखते ही नहीं, तो मेरा गलती क्या है? अगर 15 मिनट के वीडियोज़ नहीं देख सकते हैं तो लाइफ टाइम आप trading कैसे सोच सकते हैं, फुल टाइम trader कैसे बन सकते हैं? तो जो भी काम करते हैं अपना बेस्ट दीजिए, उसके बाद रिजल्ट ऊपर वाले के हाथ में। आप करते जाइए, अपना परफेक्शन देते जाइए, जितना बेस्ट होता है कीजिए, रिजल्ट को छोड़ दीजिए, ठीक है, वो मार्केट आपको बताएगा। अब यहाँ पे समझने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं live मार्केट का भी सारे अपडेट्स आप लोग को देता हूं। इसके लिए आपको मेरे फ्री TELEGRAM चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा। video के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से जरूर चेकआउट कीजिए। live मार्केट का सारे लेवल्स, learning विथ earning वहां पे आप कर सकते हैं। साथ में मेरे साथ मेरे प्रीमियम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको मेरे दिए गए लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करना है। लिंक, सारे लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अकाउंट ओपन करके आप मेरे प्राइवेट TELEGRAM चैनल में ऐड हो सकते हैं, जहां पे आप learning एंड earning दोनों चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं, कोई चार्जेज नहीं है, और वो भी लाइफ टाइम के लिए। तो ये मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा, ये एक लिमिटेड टाइम के लिए है। जितना जल्दी होता है अकाउंट ओपन कीजिए और मुझे TELEGRAM पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसका बेनिफिट लीजिए, क्योंकि ये लिमिटेड टाइम है, इसके बाद ऐसा मौका आपको दोबारा कभी मिलेगा ही नहीं। तो ऐसे मौके को जाने ना दे। बहुत सारे लोग इस चीज़ से जो ना अभी बेनिफिटेबल हैं, बेनिफिट ले रहे हैं, लगभग फाइव टू सिक्स हंड्रेड लोग वहां पे जुड़े हुए हैं। अब देखिए गाइज, यहाँ पे अपर बैंड को RSI नीचे जैसे क्रॉस किया तो ये रेड कैंडल हमको इंडिकेट किया कि यहाँ से हम लोग को सेल साइड के लिए इनिशिएट करना है अपना ट्रेड को। अब यहाँ पे फाइव ई एम ए जो है इसके ऊपर कैंडल है, कैंडल भी रेड बना हुआ है। जैसे ही यहाँ पे सेल इनिशिएट किया ये वाला ग्रीन कैंडल, तो यहाँ पे सेल तो एक्टिवेट कर दिया, लेकिन इसके पहले यहाँ पे देखिए इधर ऊपर भी चला गया। तो गाइस जो कैंडल इनिशिएट करता है हमारे ट्रेड को, यानी कि ये कैंडल हमारे सेल साइड को ट्रिगर किया है, तो ट्रिगर कैंडल को पूरा बनने देंगे, फिर हम लोग स्टॉप लॉस पुट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने तुरंत ट्रेड को इनिशिएट किया सेल साइड में और बहुत जल्दबाजी में यहाँ पे आपने स्टॉप लॉस लगा दिया, तो यही कैंडल आपका स्टॉप लॉस ले लेगा, इवन उसके बाद देखिए टारगेट भी दे देगा। तो आपको जो इनिशिएट करता है ट्रेड, मतलब जो ट्रेड एक्टिव करता है जो कैंडल, उस कैंडल को प्रॉपरली बनने देंगे, उसके बाद हम लोग stop loss and target decide करेंगे। अगर ये कैंडल प्रीवियस जो एक्टिव, जिस कैंडल पे हमने ट्रेड को इनिशिएट किया है, ये कैंडल के ऊपर हाई को ब्रेक कर देता है, तो जो ब्रेक करता है इसी कैंडल के हाई पे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। टारगेट बस इसके अकॉर्डिंग ये वाला जो हमारा रहेगा मिडिल बैंड, इसके अकॉर्डिंग रहेगा। देखिए ये वाला यहाँ पे डन कर दिया नियरली, ये भी यहाँ पे देखिए ये कैंडल यहाँ पे डन कर दिया। तो जो भी टारगेट आपको यहाँ से यहाँ तक मिला सिंगल कैंडल में आपको बुक कर लेना या फिर ट्रायल भी कर देना है। इवन आपने यहाँ पे बुक नहीं किया तो देखिए मार्केट यहाँ तक लास्टली आया है, लेकिन इसके हाई को ब्रेक नहीं किया। आप अच्छे तरीका से यहाँ पे देखिए इसका हाई यहाँ पे है, यहाँ पे है, इसका हाई यहाँ पे है, मतलब स्टॉप लॉस हमारा कभी भी नहीं लिया। इवन इसके बाद देखिए कितना बड़ा टारगेट मिला है, मतलब सॉलिड वन वे आपको टारगेट दिया, कभी लॉसेस नहीं हो सकता है। मेरा बहुत टाइम से ये देखा हुआ है, आपको सिग्नल भले दिन में एक मिले दो मिले तो रिग्रेट नहीं होना। ऐसा नहीं कि सिग्नल आज नहीं मिला तो क्या करूंगा कैसे करूंगा। गाइज अगर किसी दिन आप ट्रेड नहीं करते हैं तो आपके बेनिफिट के लिए वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि आप उस दिन ना नुकसान करते हैं ना प्रॉफिट करते हैं, आपका कैपिटल सेव रहता है। तो इस चीज़ को समझिए। यहाँ पर देखिए नीचे आया लोअर बैंड का, यहाँ पे सेल बाय साइड के लिए मैं बताऊंगा, दो एग्जांपल मैंने सेल साइड के लिए दिया। यहाँ पे जैसे नीचे आया तो हमको क्या करना है, बाय साइड के लिए ट्रेड को इनिशिएट करने के लिए रेडी हो जाना है। अब यहाँ पे देखिए बाय साइड के लिए जैसे ये वाला कैंडल यहाँ पे आया, सेकेंड बार यहाँ पे देखिए आरएसआई क्या किया, इसको रिवर्स अप साइड जो है ना इस लोअर बैंड को कर दिया। तो ये वाला कैंडल अगर हम सेकेंड कैंडल को लेते हैं, यही कैंडल है, तो इसी कैंडल के हाई पे यहाँ पे बाय कर लेंगे। और यहाँ पे सेकेंड कंडीशन क्या है कि जो ईएमए है, ईएमए देखिए हमारे इस बाय वाले कैंडल के ऊपर बना हुआ था, हमारे लिए सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पे जैसे बाय इनिशिएट होगा तो नीचे में जो भी लोअर यहाँ पे कैंडल का लो रहेगा प्रीवियस कैंडल का, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे स्टॉप लॉस पुट कर देंगे। और देखिए यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट होने के बाद जैसे ईएमआई के ऊपर, मतलब ईएमए के जैसे ऊपर चला गया मार्केट, इसका मतलब है कि मार्केट हमारे फेवर में है और हमको अपर बैंड का सिग्नल यहाँ पे मिला, जो हमारा फर्स्ट टारगेट होता है वो यहाँ पे डन किया। अब देखो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस चाहे 20 पॉइंट हो, 30 पॉइंट हो, 40 पॉइंट हो, मैटर नहीं करता है, लेकिन जो भी प्रॉफिट है वो प्रॉफिट आपको दे के गया है without touching our stop loss. और देखिए डेफिनेटली अगर हम सेकेंड टारगेट के लिए यहाँ पे ट्रायल करते हैं तो मार्केट इसके बाद देखिए मिडिल बैंड को काफ़ी टाइम टच किया है, यहाँ पे इसके बाद इस कैंडल के मतलब ये अपर बैंड के ऊपर ही चला गया, यहाँ पे मैंने बताया, तो यहाँ तक टारगेट ले सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर काफ़ी देर तक स्पेंड किया है टाइम इस मिडिल बैंड पे, तो यहाँ पे आप एग्जिट कर सकते हैं, यहाँ पे फुल बुक कर सकते हैं। इस तरीका से आप यहाँ पे ज़रूर कीजिए, नहीं तो आप अगर यहाँ पे कुछ क्वांटिटी बुक कर रहे हैं पहली फर्स्ट टारगेट पे, तो अपने स्टॉप लॉस को जो यहाँ पे है आप कॉस्ट टू कॉस्ट लगा सकते हैं, या इस स्विंग लो पे लगा सकते हैं, या फिर इस स्विंग लो पे लगा सकते हैं। इस तरीका से ट्रायल करते हुए बड़ा टारगेट आप लोग ले सकते हैं। अब मैं एक यहाँ पे और दिखाता हूँ एग्जाम्पल आपको। यहाँ पे मार्केट क्या किया, ऊपर गया हुआ है आरएसआई का। आरएसआई के ऊपर जैसे ही मार्केट गया है, इसके बाद हमको सेल साइड के लिए एक्टिव हो जाना है। और जैसे हम आरएसआई के नीचे, मतलब इसी अपर बैंड के नीचे आरएसआई जाता है, तो हमारा सेल साइड यहाँ पे एक्टिव हो जाता है इस कैंडल पे, जो भी कैंडल यहाँ पे रहेगा। अब हमको सेकेंड यहाँ पे स्टेप जो है उसको मैच करना है। जो यहाँ पे कैंडल है, कैंडल हमारे लिए ये वाला कैंडल होगा या फिर आप इसको भी ले सकते हैं, लेकिन ये इस कैंडल पे सेल नहीं करेंगे क्योंकि RSI हमारा यहाँ पे सिग्नल दिया है सेल साइड के लिए। तो हमारा ये वाला red candle perfectly sell side के लिए रेडी हो गया है। हमको क्या करना है, इसी कैंडल के लो पे स्टॉप, यहाँ पे सेल इनिशिएट करना है और यहाँ पे जो भी अपर साइड में हाई रहेगा यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के रख देना है। जैसे यहाँ पे सेल एक्टिवेट हुआ, देखिए आपको टारगेट जो है ना इस कैंडल पे मिला हुआ है क्योंकि मिडिल बैंड जो है ये वाला कैंडल पे आया हुआ है। यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट हुआ, देखिए आपके फेवर में one way momentum 50 to 60 point तो यहाँ पे ऑलरेडी ऑलमोस्ट यहाँ पे दिया ही होगा। इसके बाद कंटिन्यू देखिए यहाँ तक आने में सेकेंड टारगेट भी आपको दे दिया। तो गाइज डेफिनेटली ये जो strategy है काफ़ी अमेजिंग है, ये मेरा खुद का ऑब्जर्वेशन है, बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था, इसीलिए मैं R R S I based strategy थोड़ा सा मॉडिफाइड और एडवांस वर्जन बताया जो एक प्रोफेशनल trader ईजिली यूज करके बड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो गाइस ये video कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं आप लोग को इस टाइप का बहुत सारे वीडियोज़ बताते रहता हूँ, हमेशा एक कंटेंट मतलब इंपॉर्टेंट कंटेंट आपसे learning से रिलेटेड मैं लाते रहता हूँ। अगर इस चैनल में न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और video पसंद आए तो video को Like एंड शेयर ज़रूर करना और अपना एक शानदार फीडबैक कि आप लोग को कैसा लगता है video, क्या लर्न करते हैं, क्या सीखते हैं, एक मोटिवेशनल आप कमेंट ज़रूर करना जिससे कि मुझे भी एक मोटिवेशन मिले आप लोग के लिए अच्छे कंटेंट बनाने के लिए, और जो लोग यहाँ पे मुझे देखते हैं उनको भी मिले कि उनको भी एक प्रेरणा मिले, एक मोटिवेशन मिले कि वहाँ से कुछ सीखे और earning करे, learning करे। तो गाइज मिलते हैं इसी तरीका से एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.